सब्सक्राइब कीजिए SP Education चैनल को और बेल आइकन पे क्लिक कीजिए सबसे पहले हमारे वीडियोस को देखने के लिए।
Hello everyone, welcome to our channel SP Education. This is Pravagya और अपनी आज की क्लास में हम लोग अपनी हिस्ट्री की सीरीज़ को आगे कंटिन्यू करेंगे। तो अपनी हिस्ट्री के प्रीवियस क्लासेस में हम लोग क्या-क्या देख चुके हैं। देखिए, हम लोगों ने स्टार्ट करा था एडवेंट ऑफ यूरोपियंस थे, तो हम लोगों ने यूरोपियंस वाला पार्ट पूरा करा कि किस-किस तरीके से यूरोपियन इंडिया में आए। उसके बाद हम लोगों ने देखा कि ब्रिटिशर अपनी एक्सपेंशन पॉलिसी के चलते अलग-अलग एरिया को, इंडिया की अलग-अलग टेरिटरी को क्या कर रहे हैं, कैप्चर कर रहे हैं। पहले तो वो लोग आपस में, मतलब जितने भी यूरोपियन पार्ट यहाँ पे आए थे उनसे आपस में स्ट्रगल कर रहे हैं। उसके अलावा उनके साथ डील करने के साथ-साथ वो यहाँ पे इंडियन स्टेट को भी कैप्चर करने की कोशिश कर रहे हैं। अब ब्रिटिशर ऐसा क्यों कर रहे थे? क्योंकि माना जाता था कि ब्रिटिशर एक्सपेंशन पॉलिसी पे बिलीव करते थे। क्या थी एक्सपेंशन पॉलिसी? उनकी विस्तारवादी नीति। क्या थी उनकी? विस्तारवादी नीति पे वो लोग बिलीव करते थे। तो हम लोग जो देख चुके हैं, हम लोगों ने मराठास को पूरा एंग्लो मराठा वॉर की फॉर्म में ब्रिटिशर के पास भेज दिया है। उसके बाद हम लोगों ने मैसूर की कहानी भी देख ली है कि कैसे एंग्लो मैसूर वॉर के थ्रू ब्रिटिशर क्या चले गए थे, ब्रिटिशर ने मैसूर को कैप्चर कर लिया था। वही एडवेंट ऑफ यूरोपियन के केस में मैंने आपको बताया था कि किस तरीके से पोर्तुगीज के साथ मैरिज अलायंस बन चुका था, किस तरीके से फ्रेंच एंड डच के साथ लड़ाई लड़के इनको क्या कर दिया गया था, इनको कैप्चर कर लिया गया था 1759 एंड 60 के टाइम पे। बैटल ऑफ, कौन कौन सी बैटल लड़ी गई थी? डच के साथ कौन सी लड़ाई थी? Battle of Bedara. And French के साथ कौन सी लड़ाई थी? बैटल ऑफ वैंडी वॉश। इतनी कहानी I hope आप लोगों को अच्छे से याद होगी, ठीक है। अब ये बात क्यों रिपीट करते हैं हर क्लास में, ताकि एक बैकग्राउंड आपका सेट हो जाए आज की क्लास तक पहुंचने का, ठीक है। तो ये सारी चीजें देखिए और अब हमें बात किसकी करनी है आज की क्लास में, हमें बात करनी है कैसे बंगाल ब्रिटिशर के पास गया। मैंने बोला ये सीक्वेंस में नहीं हुआ है कि पहले ब्रिटिशर ने पूरा मराठास को निपटाया, then Mysore को निपटाया, then Portuguese को, साइमल्टेनियसली साथ साथ में सारी चीजें चल रही हैं, ठीक है। ईयर्स आप लोग पढ़ रहे हो ना सारी जब वॉर्स, तो आप देख रहे हो ईयर्स भी क्लैश कर रहे हैं। तो वो चीज जब सारी वॉर पढ़ लोगे, अच्छे से रिवाइज कर लोगे, माइंड में क्लियर हो जाएगा, तब आप अपने आप इन चीजों को क्या कर पाओगे, कंपेयर कर पाओगे। हमें जो आज बात करनी है वो किसकी करनी है, बंगाल की। अब देखिए बंगाल में जो ट्रेड करने की परमिशन थी बंगाल में देखो ऐसा नहीं था शुरू से ब्रिटिशर आए और जहां मनमर्जी चाह रहे थे वहां ट्रेड कर रहे थे, नहीं, इन्हें क्या करना पड़ता था, यहाँ पे जो हमारे इंडियन रूलर होते थे उनसे इन्हें परमिशन लेनी पड़ती थी। ऐसा नहीं है आए जहां मन करा फैक्ट्री लगाई और काम करना स्टार्ट कर दिया, नहीं। 1600 में when Britisher came to India, जब ब्रिटिशर इंडिया में आए तो इन्हें क्या करना पड़ता था, आके हमारे यहाँ पे जो भी रूलर होते थे, आपको पता है इस टाइम पे कौन से रूलर यहाँ पे चल रहे थे हमारे पास। जब ब्रिटिशर यहाँ पे परमिशन लेने आए, मुगल डायनेस्टी का रूल चल रहा था। कौन सी डायनेस्टी थी? मुगल डायनेस्टी का रूल चल रहा था। तो इनको परमिशन लेनी पड़ती थी रूलर से। और हमने देखा था कि जब इंग्लिश आए तब ऑलरेडी पोर्तुगीज एंड डच यहाँ पे एग्जिस्ट करते थे, तो इनको बहुत मुश्किलें आई थी ट्रेडिंग राइट की परमिशन लेने में, बट एट लास्ट ये सक्सेसफुल रहे। ठीक है, हमने देखा था विलियम हॉकिंस आए, उसके बाद थॉमस रो आए, किस तरीके से उन्होंने यहाँ पे ट्रेड करने की परमिशन मांगी और औरंगजेब के टाइम पे उन्हें ट्रेड करने की परमिशन मिल गई थी। ठीक है, आए थे जहांगीर के कोर्ट में, बट औरंगजेब के टाइम तक उन्हें ट्रेड करने की परमिशन यहाँ पे मिल गई थी। सीक्वेंस समझते जाना है बस हमें। ट्रेड कर रहे थे, एक्सपेंशन पॉलिसी के तहत लड़ाइयाँ लड़ रहे हैं, ट्रीटीज कर रहे हैं, ये सब कहानी चल रही है। बट बंगाल हमेशा से एक इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रोविंस रही ट्रेडिंग के पर्पज से, कल्चर के पर्पज से हम बात करें। ठीक है, तो यहाँ पे अब ब्रिटिशर ने मराठा मैसूर के साथ साथ नज़र किस पे थी इनकी, बंगाल पे भी थी। तो हुआ क्या, अब बात करते हैं लेटर मुगल्स का टाइम। हमें पता है 1707 आफ्टर औरंगजेब डेथ जो टाइम पीरियड है वो क्या है, वो लेटर मुगल्स का टाइम पीरियड कहलाता है। और लेटर मुगल्स ने क्या करा, लेटर मुगल के टाइम पे ये जो मुगल एम्पायर, जो पूरी एम्पायर थी जो पहले इतनी फ्लोरिश हो रही थी, वो बिल्कुल डिक्लाइनिंग पोजीशन पे आ गई। बिल्कुल जो ये सारे एम्परर रहे इतने इफेक्टिव नहीं रहे कि अच्छे से पूरी मुगल एम्पायर को लेके आगे बढ़ सके। तो हुआ क्या, मुगल एम्परर पूरी लिस्ट नहीं बता रही हूँ यहाँ पे, बट हम लोग देखेंगे कि 1717 में, कब, 1717 में जब रूलर कौन थे यहाँ पे, फारूक सियार। कौन थे? फारूक सियार। ये थे मुगल रूलर। क्या थे ये? मुगल रूलर। इन्होंने क्या करा, इन्होंने बंगाल के लिए एक गवर्नर अपॉइंट करा। कहानी की तरह सुनते रहेंगे, स्टेप बाय स्टेप पॉइंट्स लिखेंगे, क्वेश्चन डायरेक्ट बनेंगे, वो अभी हम आगे देखेंगे। यहाँ पे इन्होंने बंगाल में एक गवर्नर को अपॉइंट करा, बंगाल में एक गवर्नर को अपॉइंट करा। उस गवर्नर का नाम क्या था? उस गवर्नर का नाम था मुर्शीद कुली अली खान। क्या नाम था? मुर्शीद कुली अली खान। अब क्यों ये नाम इंपॉर्टेंट है? क्या करा मुर्शीद कुली अली खान ने उस टाइम पे कैपिटल पहले हुआ करती थी, जो कैपिटल थी यहाँ की बंगाल की, वो कैपिटल पहले हुआ करती थी ढाका। क्या हुआ करती थी? ढाका। इन्होंने उस कैपिटल को ट्रांसफर कर दिया, इन्होंने उस कैपिटल को ट्रांसफर कर दिया किस चीज में? मुर्शिदाबाद में। कहाँ ट्रांसफर कर दिया? मुर्शिदाबाद में।
यहाँ तक की बात समझ में आई? 1717 में जब लगा कि प्रॉब्लम हो रही है तो यहाँ पे फारूक सियार ने क्या कहा कि एक काम करते हैं, हम लोग गवर्नर अपॉइंट करते हैं जो प्रॉपर बंगाल की देखरेख करेगा। तो यहाँ पे 1717, ये गवर्नर ब्रिटिश वाले गवर्नर नहीं है, कंफ्यूज नहीं होना है उससे। फारूक सियार जो कि मुगल रूलर थे, मुगल एम्परर थे, उन्होंने बंगाल में एक गवर्नर अपॉइंट किया जिनका नाम था मुर्शीद कुली अली खान। अब इन्होंने कैपिटल, किसने, मुर्शीद कुली अली खान ने यहाँ की कैपिटल ट्रांसफर कर दी ढाका से मुर्शिदाबाद। क्वेश्चन आ जाता है कि किसने ढाका से मुर्शिदाबाद में कैपिटल ट्रांसफर करी थी, तो ये हमें माइंड में रखना है। उसके बाद हम बात करते हैं कि फारूक सियार ने 1717 में ही एक फरमान इशू करा। क्या करा? एक फरमान इशू करा। देखो, कोशिश बहुत पहले से कर रहे थे ब्रिटिशर कि हमें यहाँ पे ट्रेड में लिबर्टी मिल जाए, फ्रीडम मिल जाए, ठीक है, लिबर्टी मिल जाए, फ्रीडम मिल जाए। तो ये परमिशन लेने के लिए बार-बार क्या करते थे, अपने अलग-अलग हथकंडे अपनाते थे। बट यहाँ पे हुआ क्या था, फारूक सियार, थोड़ी सी क्यों फारूक सियार ने एक फरमान ये इशू भी कर दिया। वैसे तो ये जो जितने भी रूलर थे इनइफेक्टिव रहे हैं, बट फारूक सियार की एक बार तबीयत हो गई थी बहुत ख़राब, तो एक कंपनी के ही पर्सन, मतलब ब्रिटिश पर्सन जो थे, उन्होंने इनकी उस, अ, रिकवरी में मदद करी। एक सर्जन थे, उन्होंने यहाँ पे इनकी मदद की। तो that's why इन्होंने उस चीज़ से अपनी एक, अ, मेरी जान पे ये कर्ज है मान के उनको क्या करा, फरमान इशू करने की, ब्रिटिशर को, ईस्ट इंडिया कंपनी को ये फरमान इशू कर दिया। अब इस फरमान में क्या था, क्वेश्चन आता है, ये जो फरमान की हम बात कर रहे हैं फारूक सियार के फरमान की, इसमें क्या-क्या बातें थी। देखिए, इसमें बात ये थी कि आप जो ट्रेड करोगे कस्टम ड्यूटी नहीं लगेगी, कस्टम ड्यूटी नहीं चार्ज की जाएगी आपसे ट्रेड करने की। आप ट्रेड करो, बंगाल में करो ट्रेड, मद्रास में करो ट्रेड एंड बॉम्बे में करो ट्रेड, ठीक है, बंगाल, मद्रास एंड बॉम्बे में आप ट्रेड करो, हम आपसे कस्टम ड्यूटी नहीं चार्ज करेंगे, ठीक है, बहुत अच्छी बात है। दूसरा कहा कि टैक्स फ्री ट्रेड है, टैक्स नहीं देना आपको, आप कितना भी ट्रेड करो। पूरी ईयरली लमसम में मुझे अमाउंट तीन हजार रुपये आप दे देना, लमसम में आप मुझे तीन हजार रुपये पूरे साल के दे देना, कोई टैक्स नहीं देना। आप देख रहे हैं तीन हजार रुपये कितना छोटा सा अमाउंट है, और ये हमसे इतना ज़्यादा अमाउंट अर्न करके जा रहे थे इंडिया से, तो उसके आगे ये तीन हज़ार वाज नथिंग, बहुत ही स्मॉल पेनी है ये तीन हज़ार, ठीक है। दूसरी चीज़ इन्हें ये परमिशन मिली। तीसरी चीज़ यहाँ पे इन्हें क्या बोल दिया गया कि जितने भी हमारे जितने भी हमारे एक्सपेंसेस हैं वो बेसिकली क्या किए जाएंगे, आपके थ्रू बियर किए जाएंगे। तो कस्टम ड्यूटी दे दी, टैक्स फ्री ट्रेड दे दिया, तो बंगाल के गवर्नर्स की पावर कहाँ गई? अब आप देख रहे हो ये पॉइंटर्स इसी तरीके से लिख लेंगे कि बंगाल के गवर्नर के पास तो कोई पावर अब हमारे पास नहीं बच रही है, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, यहाँ पे कैसे पावर रीगेन करेंगे। गवर्नर गुस्सा हो गए, कस्टम ड्यूटी नहीं ले रहे हो, टैक्स फ्री ट्रेड कर रहे हो, प्लस फ्री दस्तक ड्यूटी दे दी उन्हें, फ्री दस्तक ड्यूटी मतलब ट्रेड जो था दस्तक, ट्रेड की इशू करने की राइट्स भी इन्हें दे दी कि आप जो है परमिट, एक तरीके से हम वर्ड कॉमन यूज करें तो परमिट, कि परमिट इशू कर सकते हो। क्या कर सकते हो? परमिट इशू कर सकते हो आप। अब ये खुद तो बेनिफिट ले ही रहे थे, प्लस उसको अपने फेवर में बहुत तरीके से यूज कर रहे थे, ठीक है। ये और लोगों को ट्रेड परमिट देके उनसे भी चीजें क्या कर रहे थे, अमाउंट चार्ज कर रहे थे। तो बेसिकली बंगाल के जितने भी रिसोर्सेज थे उसका फुल एक्सप्लॉयटेशन हो रहा था। एक इंग्लिशमैन ने ही अपनी रिपोर्ट में ये लिख के सबमिट करा था कि किस तरीके से ईस्ट इंडिया कंपनी ने बंगाल का, कि बंगाल इतनी फ्लोरिश जगह थी, उसका पूरी तरीके से क्या कर लिया था, एक्सप्लॉयटेशन कर लिया था। यहाँ तक की कहानी हमें समझ में आई। अब जब आपने यानी मुगल एम्परर ने इस तरीके का फरमान इशू कर दिया है तो क्या ये गवर्नर खुश होंगे? गवर्नर के पास तो कोई पावर ही नहीं बच रही, बच रही है, उनके पास तो कोई अथॉरिटी ही नहीं बच रही है। तो यहाँ पे अब गवर्नर्स की आगे की कहानी देखते हैं। क्या कहानी देखी हमने पहले? हमने देखा अभी गवर्नर कौन है, मुर्शीद कुली अली खान। अब हम देखेंगे what after Murshid Quli Ali Khan. जब हो गई मुर्शीद कुली अली खान की डेथ तो उसके बाद गवर्नर कौन बना और किस तरीके से ये पूरा आगे जो कंसेप्ट है वो आगे बढ़ा, ठीक है। ये सारे पॉइंट्स अपने पास आप लोग लिख भी लेंगे, ठीक है। इसमें क्वेश्चन डायरेक्ट इसी से बनते हैं, मैचिंग फॉर्म में आ सकते हैं, आपसे डायरेक्ट कैपिटल को लेके क्वेश्चन पूछ सकता है, फारूक सियार के फरमान को लेके कुछ पॉइंट दे देगा, या फिर ये लिख देगा दस्तक ड्यूटी वाला पॉइंट किसने करा, तो वो चीज़ आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। ये कंसेप्ट आपके माइंड में होने चाहिए। चलिए अब आगे बात करते हैं what after Murshid Quli Ali Khan. Murshid Quli Ali Khan के बाद इनके मिलिट्री के एक हेड थे, ठीक है, इनके मिलिट्री के एक हेड थे। यहाँ पे हम बिठाते हैं कुली अली खान को, ठीक है। इनके बाद बिठाते हैं एक पर्सन को जो इनके मिलिट्री के हेड थे। इनके बाद इनके बेटे को, ये कंसेप्ट होता है ना, फादर देन उनके बेटे, उनके बेटे, बट यहाँ पे इनके बाद जो गवर्नर बने वो इनके बने मिलिट्री हेड। इनके मिलिट्री हेड थे जिन्होंने इनके बेटे को मार दिया और खुद क्या बन गए, गवर्नर बन गए। क्या बन गए, गवर्नर बन गए। कौन थे ये पर्सन? अली वर्दी खान। कौन थे ये person? Ali Vardi Khan. And what after Ali Vardi Khan? Ali Vardi Khan के बाद जो यहाँ पे गवर्नर बने वो थे सिराज उद दौला। कौन थे? सिराज उद दौला, ठीक है। ये कौन थे? ये थे अली वर्दी खान की बेटी के बेटे। इनके बेटे नहीं थे ना इनके बेटे के बेटे थे, ये इनकी बेटी के बेटे थे। समझ में आई? सुनते थे सारी बातें अपने घर पे अपने नानू को बात करते हुए, अलीवर्दी खान को बात करते हुए कि किस तरीके से ब्रिटिशर जो है वो एक्सपेंशन पॉलिसी के चलते एक्सप्लॉयटेशन कर रहे हैं। तो गुस्सा तो मन में था, पता तो था कि गलत हो रहा है, ब्रिटिशर जो कर रहे हैं गलत हो रहा है और इससे हमारा बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है। तो एक बहुत छोटी एज पे ये क्या बन गए थे, बहुत छोटी ही एज पे ये रूलर बन गए थे, ठीक है। अराउंड एज इनकी अलग अलग जगह पे अलग अलग चीज़ों को लेके लिखा गया है। आप मान के चलिए 18 से 22 के अराउंड इनकी एज थी जब ये क्या बन गए, गवर्नर बन गए। बाकी लोगों को लोगों को ये बात पसंद आएगी क्या? एक तो इतने छोटे, ऊपर से ये बेटी के बेटे हैं, ठीक है, तो लोग इतना ज़्यादा, बहुत से लोग ऐसे थे जो इन्हें पसंद भी नहीं कर रहे थे, बट ये अपने माइंड में बिल्कुल क्लियर थे कि ये जो ब्रिटिशर कंसेप्ट चला रहे हैं वो हमारे फेवर में तो बिल्कुल नहीं है, तो हम इनकी पूरी मनमर्जी को बिल्कुल एक्सेप्ट नहीं करेंगे। पहली बात ये इनके माइंड में क्लियर थी। उसके बाद एक इमीडिएट रीजन इन्हें क्या मिल गया अपना गुस्सा दिखाने का। ब्रिटिशर उस टाइम पे क्या कर रहे थे, मैंने आपको बताया था कैलकाटा में जो फोर्ट विलियम है, ठीक है, फोर्टिफाई करा गया था ना ये ये फोर्ट ब्रिटिशर फोर्टिफाई करने की प्लानिंग कर रहे थे। तो यहाँ पे ब्रिटिशर ने इस फोर्ट को फोर्टिफाई करने की प्लानिंग करी और यहाँ पे उन्होंने बना दी एक टनल। क्या बना दी? एक टनल बनाने की प्लानिंग कर रहे थे वो लोग, यहाँ पे टनल कंस्ट्रक्ट कर रहे थे, एक मोट कंस्ट्रक्ट कर रहे थे। ये बात पता चल गई किसको? ये बात पता चल गई सिराजुद्दौला को। जब सिराजुद्दौला को ये बात पता चली तो सिराजुद्दौला ने क्या करा, इसके अगेंस्ट एक्शन लेने की बात करी कि हम ये चीज़ तो नहीं बनने देंगे, ठीक है। वहीं से एक बैकग्राउंड सेट होता है किसका, battle of plassey का। किसका बैकग्राउंड सेट कर रहे हैं हम लोग, battle of plassey का। तो क्या बैकग्राउंड है ये थोड़ा देख के चलेंगे हम। सिराजुद्दौला ने क्या कहा, ये टनल नहीं बनने देंगे। इमीडिएट गुस्सा था कि अब तो हम एक्शन लेंगे, आप ये काम कर रहे हो, हम यहाँ के गवर्नर हैं, हमसे किसी ने कोई परमिशन नहीं ली है, तो हम इसके अगेंस्ट क्या लेंगे, अब एक्शन लेंगे। ठीक है, आप एक्शन लीजिए। क्या एक्शन लेंगे आप? इन्होंने क्या करा, थो, थोड़ा सा battle of plassey का बैकग्राउंड रखते हैं, ठीक है, battle of plassey की बात करते हैं, बैकग्राउंड रखते हैं, फिर आएंगे लड़ाई पे, बैकग्राउंड रखते हैं फिर लड़ाई पे आएंगे। हुआ क्या, देखिए हुआ बेसिकली ये कि यहाँ पे इन्होंने क्या करा, एक कंसेप्ट है जिसे हम लोगों ने सुना है किस नाम से, ब्लैक होल ट्रेजेडी के नाम से। किस नाम से? ब्लैक होल ट्रेजेडी के नाम से। करा क्या था रॉबर्ट, जो ये पर्टिकुलरली ऑलरेडी गुस्से में थे, कौन, सिराजुद्दौला। तो इन्होंने अपने ऑफिसर्स को ये ऑर्डर दिया कि आप जाइए ब्रिटिशर्स को पकड़िए, ठीक है। तो इनके ऑफिसर ने ब्रिटिशर के 146 ऑफिसर, 146 इंग्लिश मैन को पकड़ा और उन्हें एक छोटे से रूम में बंद कर दिया। उस रूम में कोई वेंटिलेशन नहीं था, प्रॉपर सांस लेने की जगह नहीं थी और एक बहुत छोटा रूम जिसमें आपने इतने सारे लोगों को भर रखा है, ठीक है। तो जब वहां पे उस रूम को फिर अगले दिन नेक्स्ट डे सुबह ओपन किया गया तो हमने देखा कि उनमें से 123 लोग जो थे वो मर चुके थे, ठीक है। ये 123 लोग मर चुके थे। तो ये एक्सेप्टेबल कहानी थी नहीं थी। यहाँ पे ये ये कंसेप्ट किस चीज से बोला जाता है, ये कहा जाता है ब्लैक होल ट्रेजेडी के नाम से, ठीक है। ये था ब्लैक होल ट्रेजेडी के नाम से। तो ब्लैक होल ट्रेजेडी किसके टाइम पीरियड में हुई, अगर ये क्वेश्चन आता है तो हमारा आंसर क्या होगा, सिराजुद्दौला के टाइम पीरियड में, ठीक है। अब यहाँ पे इसके बाद इंग्लिश बहुत गुस्से में, ब्रिटिशर बहुत गुस्से में है। तो अब रॉबर्ट क्लाइव जो कि कैलकाटा की कमांड उस टाइम पे देख रहे थे, रॉबर्ट क्लाइव ने कहा कि मुझे चाहिए रिवेंज, मुझे चाहिए इस चीज का बदला, मेरे लिए बिल्कुल एक्सेप्टेबल चीज नहीं है।
तो रॉबर्ट क्लाइव ने कर दिया अटैक और उन्होंने जो फोर्ट विलियम यहाँ पे क्या करा था, ब्लैक होल ट्रेजेडी से पहले सिराजुद्दौला ने दो चीजें, देखिए कासिम बाजार, कासिम बाजार एंड फोर्ट विलियम, इस पे कर लिया था कैप्चर। किस पे? कासिम बाजार और फोर्ट विलियम जो था ना, यहाँ पे ये कैप्चर कर चुके थे। उसके बाद ये ब्लैक होल ट्रेजेडी का कंसेप्ट हुआ। यहाँ पे रॉबर्ट क्लाइव जो कैलकाटा की प्रॉपर कमांड देख रहे थे, उन्होंने वापस ले लिया, कैप्चर कर लिया वापस से क्या, Fort William, captured back Fort William, इन्होंने फोर्ट विलियम को वापस ले लिया। यहां तक समझ में आ गई बात। अब इसके बाद जब आप यहाँ पे एक स्टेप हार गए हो, ये कहानी कब से चल रही है, अभी battle of plassey से पहले की बात चल रही है। रॉबर्ट क्लाइव ने वापस ले लिया क्या, फोर्ट विलियम। अब इन्होंने कहा कि आप थोड़ा झुको और हमारे साथ करो एक ट्रीटी साइन। क्या करो, थोड़ा झुको और हमारे साथ करो एक ट्रीटी साइन। तो यहां पे अब होगी ट्रीटी ऑफ, यहां पे पहली ट्रीटी आ रही है अभी इसमें, ठीक है, तो ट्रीटी भी ध्यान रखेंगे, treaty of Alinagar, treaty of Alinagar, आप हमारे साथ ये प्रॉपर ट्रीटी साइन करो। क्या होगी इस ट्रीटी में बात, क्या करेंगे इस ट्रीटी में? अब रॉबर्ट क्लाइव ने कहा आपने ये सब जो करा है ये हमने एक्सेप्ट बिल्कुल नहीं करना है, आप इंटरफेयर कर रहे हो, हमें बिल्कुल भी ये चीज़ें अच्छी नहीं लग रही हैं। तो पहले तो हमें हमारी ओल्ड प्रिविलेजेस, जो भी हमारा पुराना किस्सा था वो सारी वापस मिलेंगी। जैसे हम काम कर रहे थे custom free, tax free with Dastak, यही सब तरीके से हम अपना काम करेंगे। पहली बात तो उन्होंने ये कही। उसके बाद उन्होंने दूसरी चीज ये कही कि ये जो हमारे टनल वाले काम में आके आपने इंटरफेयर करा है, हम टनल बना रहे थे, फोर्टिफिकेशन कर रहे थे, हमारे पास राइट था, तो आपने जो इंटरफेयर करा है वो चीज आप बिल्कुल भी नहीं करोगे। तो जो हम टनल बना रहे थे वो हम टनल वापस से बनाएंगे। ये दो बातें ट्रीटी ऑफ अलीनगर में करी गई। यहां तक समझ में आया? सिराजुद्दौला का वो माननी पड़ी उनकी बातें, और यहाँ पे साइन हो गई सिराजुद्दौला और ब्रिटिशर के बीच में ट्रीटी ऑफ अलीनगर। क्वेश्चन बन जाता है treaty of Alinagar sign between whom? Anglo Maratha दे देगा, एंग्लो मैसूर दे देगा, बंगाल या सिराजुद्दौला का ही नाम दे देगा। तो पता होना चाहिए किसके बीच में हुई थी, सिराजुद्दौला और ब्रिटिशर यानी ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में। इसके बाद क्या क्या battle of plassey, प्लासी की जो हम बात कर रहे हैं, देखिए बहुत से मैंने आपको बताया लोग बंगाल में ही किसके, सिराजुद्दौला यानी अपने गवर्नर के अगेंस्ट थे। रीजन सबका अलग अलग था, एक छोटा पर्सन छोटा था, छोटे थे उस टाइम पे जिस टाइम पे वो गवर्नर बन गए, प्लस वो बेटी के बेटे थे, तो यहाँ पे बहुत सारी चीजें उनके अगेंस्ट जा रही थी। तो कुछ लोग जो उनके अगेंस्ट थे और प्लान कर रहे थे ब्रिटिशर के साथ, ठीक है, वो कहानी भी हम लोग देखेंगे। तो battle of plassey में हुआ क्या, पहली बात ये प्लासी क्या है, प्लासी की जब हम बात कर रहे हैं तो प्लासी एक जगह है जो कि किसके पास है, हुगली रिवर के नियर बाय है, ठीक है। लड़ाई का बैकग्राउंड बना दिया, अब आते हैं प्रॉपर लड़ाई पे और क्या कहानी हुई इस चीज पे। तो ये जो हम जगह देख रहे हैं, जो वर्ड हम लिख रहे हैं प्लासी, ठीक है, तो प्लासी क्या है, प्लासी एक जगह है P L A S H E Y, Plassey नाम से थी, जिसे प्लासी बोला गया। ये जगह है किसके नियर बाय? हुगली रिवर के। किसके? हुगली रिवर के नियर बाय ये एक जगह है, क्या नाम है? पलाशी, जिसे प्लासी बोला गया। तो यहाँ पे ये लड़ाई लड़ी गई, इसलिए इसको हम क्या बोल देते हैं? battle of plassey बोल देते हैं। ठीक है, अब लड़ाई में क्या कहानी हुई, मैंने बताया कुछ लोग थे सिराजुद्दौला के अगेंस्ट। ब्रिटिशर लड़ाई लड़ने के पूरे मूड में है कि ये सिराजुद्दौला हमारी नहीं सुनता है, हमें एक अपना पर्सन चाहिए जो वहां पे गद्दी पे बैठा होगा, जो वहां पे क्या बैठा होगा, गद्दी पे बैठा होगा, और उससे हम अपने हिसाब से काम करवाएंगे। जिस कंसेप्ट को कहते हैं पपेट रूलर। क्या कहते हैं? Puppet ruler. हम उसे बनाएंगे पपेट रूलर। तो ब्रिटिशर को ऐसे पपेट रूलर के लिए मिल गया एक कैंडिडेट। कौन मिला? मीर जाफर। कौन मिला? मीर जाफर। ये जो मीर जाफर था ये सिराजुद्दौला के अगेंस्ट हो गए, और ये थे कौन? ये सिराजुद्दौला के मिलिट्री हेड थे, मिलिट्री कमांडर थे। क्लियर? इसके अलावा मानिक चंद नाम के एक पर्सन जो कि एक ऑफिसर थे, ठीक है, जो कि एक ऑफिसर थे यहाँ पे। उसके अलावा अमीन चंद जो कि एक बहुत बड़े मर्चेंट थे, बिजनेसमैन थे, ट्रेडर थे। कौन कौन अगेंस्ट था ये हम देख रहे हैं, ठीक है, कुछ नाम। इसके अलावा एक नाम और आता है जगत सेठ, जगत सेठ, ठीक है। तो ये कुछ पर्सन थे जो किसके, सिराजुद्दौला के अगेंस्ट थे, जिनमें से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल जो प्ले करा battle of plassey, जिस वजह से हम हार गए, वो किसने करा? मीर जाफर ने। मीर जाफर को हम लोग गद्दारे हिंदुस्तान के नाम से भी जानते हैं। क्वेश्चन आ सकता है तो ये पता होना चाहिए, इन्हें गद्दारे हिंदुस्तान भी कहा जाता है। क्यों? बीच लड़ाई, लड़ाई चल रही है, आप अगेंस्ट हो, ब्रिटिशर के साथ एक अलायंस बना चुके हो और लड़ाई में आपने हथियार उठाने से मना कर दिया, आपने वहां पे सिराजुद्दौला का सपोर्ट करने से मना कर दिया, जिस वजह से सिराजुद्दौला लड़ाई हारे, उन्हें पकड़ा गया और उन्हें मार दिया गया। तो एट लास्ट रिजल्ट क्या हुआ battle of plassey का? ब्रिटिशर जीत गए, जीत गए। और जैसा कि डिसाइड हुआ था, उन्होंने मीर जाफर को बना दिया next governor. Next governor of Bengal कौन बन गए? मीर जाफर। हालांकि एक पपेट रूलर थे, ब्रिटिशर ने सिर्फ इसीलिए इन्हें बनाया था कि ये हमारी सारी बातें कंसीडर करके चलेंगे। तो अब हुआ क्या, जब इन्हें रूलर बना दिया तो हुई क्या क्या चीजें, वो भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, वो हमें देख के चलना है। ये बन गए पपेट रूलर। अब इन्होंने ब्रिटिशर से कुछ प्रॉमिस किए होंगे जो इन्हें पे करने होंगे, तो क्या क्या चीजें इन्होंने ब्रिटिशर को पे करी वो हमें देख के चलनी है। तो सबसे पहले तो मीर जाफर ने जो चीज ब्रिटिशर को पे की वो था एक अच्छा खासा अमाउंट। क्या था? एक अच्छा खासा अमाउंट, तो जिसे इन्होंने वॉर इंडेमनिटी के नाम से पे करा, लड़ाई में जो भी चीजें हुई उसकी भरपाई के नाम से, ठीक है, युद्ध की भरपाई के नाम से इन्होंने अराउंड 2.2 करोड़ का कुछ अमाउंट जो था वो ब्रिटिशर को यहाँ पे गिफ्ट किया, ठीक है, ये दे दिया। इसके अलावा इन्होंने ब्रिटिशर को क्या दिया? इसके अलावा इन्होंने ब्रिटिशर को दिया ट्रेडिंग राइट।
ट्रेडिंग राइट की बात चल रही थी ना, फ्री दस्तक वाला राइट कहाँ कहाँ पे? बंगाल में, मद्रास में एंड बॉम्बे में। अनडिस्प्यूटेड ट्रेड, कोई भी इंटरफेयर नहीं करेगा, आप यहाँ पे ट्रेड कर सकते हो, ठीक है। इसके अलावा इन्होंने क्या कहा, इसके अलावा इन्होंने बंगाल, मद्रास, बॉम्बे का राइट दे दिया, वॉर की इंडेमनिटी दे दी। एक जो इंपॉर्टेंट चीज है, 24 परगनाज, 24 परगनाज की जमींदारी दे दी इन्हें, दीवानी राइट दे दिया। दीवानी राइट मतलब रेवेन्यू कलेक्शन, सारी चीजें, पूरा कंट्रोल इन एरियाज पे किसका रहेगा, ब्रिटिशर का रहेगा। तो एक तरीके से फुल पावर किसके अंडर चली गई, ब्रिटिशर के अंडर चली गई। तो ये कहानी थी किसकी, battle of plassey किसके बीच में लड़ी, इंपैक्ट क्या रहा और उसका डिसीजन क्या निकला। But very soon Mir Jafar को ये रियलाइज होने लगा कि उन्होंने ये जो डील करी थी ये बहुत ही एक बेकार डील रही। उनको ये रियलाइज हुआ कि ये जो भी डील उन्होंने ब्रिटिशर के साथ की है it was a bad deal. और उन्हें रियलाइज होने के बाद जब ब्रिटिशर को पता चला कि यस ये पर्सन जो है ये कुछ गड़बड़ कर सकता है, तब ब्रिटिशर ने क्या दोबारा अपना नेक्स्ट स्टेप लिया, किस तरीके से नेक्स्ट बैटल ऑफ बक्सर यहाँ पे लड़ी गई, और उसके बाद हम पूरी तरीके से ये कुछ एरियाज जो थे वो भी हमारे हाथ से यहाँ पे चले गए। साउथ पहले से ही उनके पास साउथ के एरियाज थे, कैसे नॉर्थ में भी ब्रिटिशर का थोड़ा बहुत जो था वो हाथ पैर फैल गए, कब, बैटल ऑफ बक्सर के बाद, ठीक है। उसको हम अपनी नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। So thank you for watching the video.